तो गाइज अगर आपने भी Oppo A79 5G बाय किया है या बाय करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ इसके ऐसे हिडन tips and tricks जो आपको किसी और वीडियो में देखने को नहीं मिलेंगे एंड जिनकी हेल्प से आप अपने Oppo A79 5G को और भी बेहतर तरीके से यूज कर पाएंगे एंड जो बीस हजार रुपए आपने इस पर खर्च किए हैं उनका पूरा पूरा बेनिफिट ले पाएंगे। Hi guys, this is Rachna, welcome to my channel Tech Shower. तो बिना किसी देरी के चलते हैं Oppo A79 5G की स्क्रीन पर। इस फोन में आपको स्क्रीन ट्रांसलेट का फंक्शन देखने को मिलता है, यानी कि आपके स्क्रीन पर जो भी लिखा है आप उसे किसी भी लैंग्वेज से किसी भी दूसरी लैंग्वेज में, चाहे वो इंडियन हो, बहुत सारी इंडियन लैंग्वेजेस का भी सपोर्ट दिया गया है इसमें एंड काफ़ी सारी फॉरेन लैंग्वेजेस हैं, तो आप एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं सिर्फ एक ही टैप में। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ कि यहाँ पर आपको स्क्रीन ट्रांसलेट देखने को मिल जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन पर जो भी कुछ लिखा हुआ है, मैंने क्योंकि यहाँ पर, अ, जो भी लैंग्वेज है उसे डिटेक्ट करने के बाद उसे कहा है कि हिंदी में ट्रांसलेट करे, तो ये हिंदी में ट्रांसलेट कर देगा। वैसे यहाँ से आपको किसी भी लैंग्वेज का, अ, जो है ऑप्शन देखने को मिल जाता है। काफ़ी सारी फॉरेन लैंग्वेजेस हैं, इंडियन लैंग्वेजेस भी हैं, बंगाली है, भोजपुरी है, तमिल है। लिसन करना चाहूँ तो मैं लिसन।
दोपहर के पौने दो डेमोफोन में छियालीस।
इस फंक्शन को एनेबल करने के लिए आपको smart sidebar को एक्टिवेट करना है। इसके लिए आपको आना है पहले सेटिंग्स पर और फिर नीचे की तरफ आपको स्पेशल फीचर्स दिखेगा, इस पे आ जाना है। स्पेशल फीचर्स पे आने के बाद यहाँ smart sidebar का जो ऑप्शन है वो आपको अपने फ़ोन में ऑफ मिलेगा, इसे आपको ऑन कर लेना है। ये ऑन करने के बाद यहाँ साइड में एक बार आपको लाइट सी दिखेगी एंड जिस जैसे ही आप उसको हल्का सा इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी ऐप्स देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर इसको आप एडिट भी कर सकते हैं एंड इसमें दूसरी ऐप्स को भी ऐड कर सकते हैं जिन्हें भी आप फ्रीक्वेंटली यूज करते हो। smart sidebar को एक्टिवेट करने के बाद अब स्क्रीन ट्रांसलेट का फंक्शन भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा एंड, एंड अब आप स्क्रीन ट्रांसलेट को यहीं पर ऐड कर सकते हैं एंड यहाँ से यूज करना इसको ईजी होता है। नेक्स्ट फीचर है कि यहाँ आप YouTube को बैकग्राउंड में चला सकते हैं, यानी कोई और ऐप यूज करते करते YouTube पे आपने जो भी प्ले किया हुआ है वो भी जो है प्ले होता रहेगा एंड आप इजीली सॉन्ग्स वगैरह जो है सुन सकते हैं। एंड उसके लिए आपको YouTube की कोई भी वीडियो प्ले करनी है। सपोज अगर मैंने ये वाली वीडियो प्ले करी है, अब यहाँ पर आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बस अब आप चाहे कुछ भी प्ले कर रहे हैं ना अपने फोन पे, तो भी पीछे आपका ये वाला सॉन्ग चलता रहेगा। अगर आप इसे ऑफ करना चाहते हो तो बस वापस YouTube पे जाना है और वीडियो को कैंसिल कर देना है, बस अब ये ऑफ हो जाएगी। नेक्स्ट फीचर है screenshot का। तो screenshot लेने के लिए आपको अपने पावर बटन को और ये वॉल्यूम डाउन बटन को इस तरीके से प्रेस करना है इकट्ठे एंड screenshot आ जाएगा। और स्क्रीन यानी कि इस फोन के अंदर अगर आप किसी से screenshot शेयर कर रहे हैं, आपका कोई फ़ोन नंबर या आपको कोई एड्रेस उसके अंदर है तो ये उसे डिटेक्ट कर लेता है। तो यहाँ ऑटो पे जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से स्कैनिंग करेगा और आपको बता देगा कि इसमें कोई प्राइवेट इन्फॉर्मेशन है या नहीं। फिर भी अगर आपको डाउट है कि नहीं ये इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं सेंड करनी है screenshot में, तो आप इसे मैं ऐसे प्रेस करूँगी तो ये नंबर या जो भी इंफॉर्मेशन को मुझे हाइड करना है सिर्फ एक टैप करना है आपको। ये देख सकते हैं आप सब कुछ गायब हो गया है। ये जो टाइम लिखा हुआ था यहाँ पे सारा कुछ हाइड हो गया है। तो ये बहुत अच्छा फीचर है प्राइवेसी से रिलेटेड। वैसे अभी मैंने screenshot लेने का आपको एक तरीका बताया एंड दूसरा तरीका जो screenshot लेने का है वो आपको इन तीन फिंगर्स को जस्ट नीचे ऐसे स्लाइड करना है तो आपके पास screenshot आ जाएगा। अब इस screenshot को आप यहीं से शेयर कर सकते हैं। एंड uh, एक और चीज़ है कि अगर आपको लॉन्ग screenshot लेना है, सपोज ये मैंने YouTube ओपन किया और मुझे ये काफ़ी लंबा screenshot यहाँ पर सेंड करना है किसी को, तो मैं किसी भी फॉर्म में ले लूँगी इसको और स्क्रॉल कर दूंगी और अब ये अपने आप स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा, नीचे की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। आप जहाँ पर भी इसे स्टॉप करना चाहते हैं वहाँ आप डन कर सकते हैं, तो उतना ही लंबा आपके पास screenshot आ जाएगा। तीसरा जो चीज़ है कि अगर आपको पार्शियल screenshot देना है, यानी कि पूरे स्क्रीन का नहीं लेना है, किसी पार्ट का लेना है, तो उसके लिए आपको इन तीन फिंगर्स को इस तरीके से प्लेस करना है, तो आप पार्शियल screenshot भी इससे ले पाएंगे। तो जितना भी आपने लेना है उतना आप ले सकते हैं, इसे अपने हिसाब से एडिट वगैरह कर सकते हैं। और फिर बाकी सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। यहाँ पर पिक्सलेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, ट्रांसलेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ट्रांसलेट आप लिसन करना चाहते हैं तो लिसन भी कर सकते हैं। किसी और इंडियन लैंग्वेज बंगाली में करना है तो ये बंगाली में ट्रांसलेट कर देगा एंड उसे आप लिसन भी कर सकते हैं।
দুপুর একটা বেজে।
एंड नेक्स्ट जो फीचर है वो है कि आप जैसे मान लीजिए कि गाड़ी में या फिर बाइक वगैरह पे किसी पे भी ट्रैवल कर रहे हैं एंड आपने अपना ब्लूटूथ कनेक्ट किया हुआ है फ़ोन से, किसी का अगर फ़ोन आ जाता है तो आपको जो है अपने स्क्रीन या अपने फ़ोन पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी कॉल अपने आप ऑटोमेटिकली पिक हो जाएगी जितने सेकंड बाद भी आप सेट करोगे, यानी कि आपको अपने फ़ोन को उठाना ही नहीं है हाथ में, ऑटोमेटिकली आप कनेक्ट हो जाएंगे जिसने भी आपको कॉल किया उससे। तो उसके लिए आप, आपको डायलर पे आना है एंड then ऊपर की तरफ ये जो तीन डॉट्स दिख रहे हैं इस पे आना है एंड then settings में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको कॉलिंग अकाउंट्स यहाँ पर दिखेगा, कॉलिंग अकाउंट्स पे आना है एंड यहाँ पर आंसर एंड एंड कॉल्स पे आना है। Auto answer when connected to external audio device, यानी कि अगर आपने ब्लूटूथ से अपने फ़ोन को कनेक्ट किया हुआ है तो ऑटो आंसर हो जाएगा। कितने सेकंड्स बाद आप चाहते हैं कि ऑटो आंसर हो जाए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, तीन सेकंड, पाँच सेकंड या दस सेकंड का ऑप्शन है। तो ये मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है आपकी सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो क्योंकि ध्यान हमारा अगर फ़ोन पे जाता है तो कोई एक्सीडेंट वगैरह भी हो सकता है, तो उस चीज़ के लिए ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। नेक्स्ट भी एक प्रोटेक्शन फीचर है, यानी कि कई बार होता है कि हम अपनी फ़ोटो वगैरह किसी के साथ शेयर करते हैं तो हमारा जो कहाँ पर हमने ली है लोकेशन वगैरह भी साथ में शेयर हो जाती है, तो वो चीज़ यहाँ पर आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको किसी भी फ़ोटो पे जाना है और उसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स में आना है इसकी, और यहाँ आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। इसमें जब आप जाएंगे तो ये दोनों ऑप्शंस जो हैं आपके बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ होते हैं, लेकिन आप इसे ऑन कर सकते हैं, यानी कि इसमें से लोकेशन रिमूव हो जाएगी फ़ोन में से, और दूसरी प्रॉपर्टीज़ की कौन से डिवाइस से आपने फ़ोटो क्लिक किया है, कितना अपर्चर वगैरह है या शटर स्पीड कितनी है, वो सारी इन्फॉर्मेशन यानी कि जो फ़ोटो की डिटेल्स होती हैं वो शेयर नहीं हो। काफ़ी अच्छा फंक्शन है from the point of view of privacy. Next feature है स्प्लिट स्क्रीन को लेकर, यानी कि आप यहाँ पर दो ऐप्स को इकट्ठे भी चला सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पर यूट्यूब चलाया हुआ है और मैं इसको ऊपर की तरफ इस तरीके से करती हूँ तो ये ऊपर चला जाएगा एंड एंड मैं इसके नीचे कोई भी ऐसी ऐप ओपन कर सकती हूँ जो कि स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट करती है। तो जैसे यहाँ पे मैंने गूगल क्रोम खोल लिया है तो यहाँ पर ऊपर और नीचे दो अलग-अलग ऐप्स चल गई हैं। मैं मैं चाहूँ तो इनके साइज़ को भी इस तरीके से एडजस्ट कर सकती हूँ एंड अगर वापस एक ही ऐप को चलाना चाहती हूँ तो वो भी कर सकती हूँ अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है फोकस मोड। सपोज आप किसी ज़रूरी मीटिंग वगैरह में हैं और आप चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर किसी ऐप से आपको कोई नोटिफिकेशन ना आए, तो आप जिस भी ऐप के आगे यहाँ पर टिक करेंगे वो ऐप इनएक्टिवेट हो जाएगी तब तक के लिए जब तक कि आप उसको दोबारा से एक्टिवेट नहीं करते हैं। अब अब अगर जैसे हमने कैमरा ऐप पे टिक किया है तो अब हमारा जो कैमरा है वो यहाँ पर इनएक्टिव हो जाएगा, यानी कि वो चलेगा ही नहीं और ना ही उस ऐप से कोई भी नोटिफिकेशन आएगी। तो अपने काम पर अगर आप फोकस करना चाहते हैं तो आप फोकस मोड का यूज़ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। कंट्रोल सेंटर है, तो यहाँ पे अगर आपको कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो सिंपली आपको यहाँ तीन डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर एडिट टाइटल्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे आपको वो ऑप्शंस देखने को मिलेंगे जो आपके कंट्रोल सेंटर में शो नहीं हो रहे हैं। तो आप जैसे जैसे मैंने मेरे को वाइब्रेशन मोड भी लेके आना है तो मैं इसको करूँगी तो ये भी मुझे यहाँ पर शो होने लग जाएगा। और अगर मैं यहाँ चाहती हूँ पावर सेविंग मोड भी मुझे दिखने लगे तो वो भी मुझे यहाँ पे दिखने लगेगा। देख सकते हैं, अगर अब मैं देखती हूँ तो यहाँ पर पावर सेविंग मोड भी आ चुका है और वाइब्रेशन मोड भी आ चुका है। बाकी इस फोन को आप एक और तरीके से यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मोर के ऑप्शन पे जाके आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर पे जाना है एंड इसे ऑन कर देना है। अब इस तरीके से अगर आप अपने फ़ोन पे स्वाइप करते हैं तो आप यहाँ से इन ऐप्स को इजीली वन हैंड से ऑपरेट कर सकते हैं। एक और जो काफ़ी अच्छा ऑप्शन लगा वो मुझे कि इसमें, इस फ़ोन में आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ फ्रंट कैमरा से भी अपनी जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन उसे ऑन करने के लिए आपको पहले सेटिंग्स पे जाना है। यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सर्च करना है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा record system sound and record microphone sound, यानी कि आप अगर कुछ बोल रहे हैं तो वो चीज़ भी रिकॉर्ड होगी और जो इस समय पर प्ले हो रहा है जो भी आपके स्क्रीन पर वो भी रिकॉर्ड होगा। लेकिन नीचे की तरफ आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा कि रिकॉर्ड फ्रंट कैमरा वीडियो। अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ फ्रंट कैमरा को भी रिकॉर्ड करना है तो आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है जो कि आपके फ़ोन में ऑफ मिलेगा। जैसे कि मैंने अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन किया, अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं यहाँ से ऑन हो गया और मैं अगर साथ में कैमरा भी ऑन करूँगी तो मेरा कैमरा भी ऑन हो जाएगा। बाकी इस फ़ोन में आपको काफ़ी सारी ऐप्स ऐसी देखने को मिल जाएंगी जो कि फ्लोटिंग विंडो को भी सपोर्ट करती हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने ये गेम्स वाली ऑप्शन देखी तो यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन आ रहा है, तो इस विंडो को ये इस तरीके से मैं कहीं पर भी मूव कर सकती हूँ। तो जो ऐप्स भी फ्लोटिंग विंडो को सपोर्ट करती हैं तो आप उनको एज फ्लोटिंग विंडो भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी इस फ़ोन में आपको काफ़ी सारे स्पेशल फीचर्स देखने को मिलते हैं। उसके लिए आपको सेटिंग्स में आना है, स्पेशल फीचर्स में आना है and then gestures and motion में आना है। अब आप यहाँ से आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि स्क्रीन ऑफ जेस्चर है, ये वाले ऑप्शंस आपको नॉर्मली ऑफ मिलते हैं। तो यहाँ से आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स को ऑन कर लेना है और अब आप यहाँ से बहुत सारे फीचर्स को एनेबल कर सकते हैं, जैसे कि डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ द स्क्रीन. अगर मैं इसको ऑन करूंगी तो अब मैं जैसे ही अपने फ़ोन पे डबल टैप करूंगी तो ये इसकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी, डबल टैप करूंगी ऑफ हो जाएगी। अब मैं अगर मेरा स्क्रीन ऑफ है उस पर ओ ड्रॉ करूंगी तो कैमरा ऐप ओपन हो जाएगी और इस ये ड्रॉ करूंगी तो आप इसमें कोई भी फंक्शन अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। तो उससे फ़ोन अनलॉक भी हो सकता है आपका, कॉल भी आप कर सकते हैं। अगर आप कॉल वाले फीचर को ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं करते हैं तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर मैंने कोई ऐप ओपन करनी है तो अब मैं ऐप ओपन कर सकती हूँ। ऑफ स्क्रीन पर इस तरीके से ड्रॉ करूँगी तो मेरी फ़ोटोज़ ऐप ओपन हो जाएगी। अब मैंने इसमें फेस अनलॉक यूज़ किया हुआ था इसलिए ये फटाफट मेरे फेस से खुल गया। तो अब आपको ऐसे केस में फेस अनलॉक जो है इसमें ऑन रखना पड़ेगा, फेस अपना रजिस्टर करना पड़ेगा। वैसे इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, मैं आपको शो करती हूँ। ये देखिए फेस अनलॉक भी इसका काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बाकी फंक्शंस तो इसमें इतने सारे हैं कि एक वीडियो में उसे कवर कर पाना बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन मैंने इसमें आपको ऐसे फीचर्स बताए हैं जो वाकई में कुछ हटके हैं, कुछ अलग हैं।
सो गाइज आपको कौन सा hidden tip and trick, so guys आपको कौन सा इसका हिडन फीचर सबसे ज्यादा पसंद आया मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, stay safe and stay connected.